हेलो एवरीवन, परफेक्ट ग्रोथ में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं zensar Technology share के बारे में। अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए, डेली बेसिस पर नए नए वीडियो लेके आते रहते हैं। लास्ट ट्रेडिंग सेशन की बात करें तो आपको इसमें लगभग चार परसेंट की तेजी देखने को मिल रही है। वहीं पाँच दिन में देखेंगे तो आठ परसेंट, वन मंथ में भी आपको काफ़ी अच्छे रिटर्न देखने को मिल रहा है। वहीं आप वन ईयर का चार्ट पैटर्न लगाएंगे तो भी आपको काफ़ी अच्छे रिटर्न देखने को मिल रहा है। वहीं मैक्स चार्ट पैटर्न में तो आपको इसने बेसिकली बहुत अच्छे रिटर्न बनाकर दिया है। हम इस वीडियो में बात कवर करेंगे इसके बेसिक फंडामेंटल और टेक्निकल। कंपनी के बेसिक की फंडामेंटल की बात करें तो 9000 करोड़ का कंपनी का मार्केट कैप है, 404 पे ये ट्रेड कर रहा है, हाई है 412 का, लो है 202 का। स्टॉक पी 27 का है और इंडस्ट्री पी आपको 34 का देखने को मिला है, यानी स्टॉक सस्ता है। आर ओ सी आर ओ ई आपको काफ़ी अच्छे देखने को मिला है, एटलीस्ट 10 से ऊपर है। और वहीं डेट की बात करें तो दो सौ तिहत्तर करोड़ का डेट है, डेट टू इक्विटी है 0.09 का, पीजी रेशियो के हिसाब से जरूर ओवर वैल्यूड बता रखा है। अर्निंग पर शेयर की बात करें तो साढ़े चौदह रुपये है। प्रमोटर के पास होल्डिंग है 49.2 की, प्रमोटर की प्लेज परसेंटेज है 0.01 और करंट रेशियो और इंटरेस्ट कवरेज रेशियो दोनों ही काफ़ी अच्छे हैं। लास्ट थ्री ईयर की सेल्स ग्रोथ 5% की, लाइफ फाइव ईयर की सेल्स ग्रोथ नाइन साढ़े नौ परसेंट के करीब है और प्रॉफिट ग्रोथ की बात करें लास्ट थ्री ईयर की 9% के करीब है। और बुक वैल्यू 131 की है, डिविडेंड यील्ड 1.24 का है, फेस वैल्यू इसकी दो रुपये है। नेट प्रॉफिट मार्जिन की बात करें लेटेस्ट क्वार्टर की तो नौ दस के करीब देखने को मिल रहा है। ये कंपनी के बेसिक की फंडामेंटल है। इस सेक्टर की जितनी भी कंपनी है जैसे टाटा एलेक्सी, परसिस्टेंस और सियांट वगैरह जितनी भी कंपनी है, आप उनके बेसिक की फंडामेंटल है, इसको आप कंपेयर करके चल सकते हो। ये कंपनी का weekly time frame chart pattern है। आप यहाँ स्टॉक में देखेंगे, यहाँ इसने एक हाई लगाया था, ये आपको देखने को मिल रहा है तेरह सितंबर 2021 में। उसके बाद आप यहाँ देखेंगे ये दूसरा हाई है इसका, एंड उसके बाद स्टॉक में काफ़ी अच्छी गिरावट हुई है और यहाँ आपको एक एम फॉर्म का पैटर्न देखने को मिल रहा है। यहाँ से स्टॉक ने गिरावट दिखाई, रिटेस्ट करने के बाद आपको काफ़ी अच्छी गिरावट देखने को मिली। यहाँ तक आप देखेंगे तो ये स्टॉक आपको दो सौ रुपये के लेवल तक आता हुआ देखने को मिला था। एंड उसके बाद ये जो कैप्चर, ये जो मूव है ना, ये हमने कैप्चर भी किया था। यहाँ पे आप देखेंगे ये मूव, ठीक है। उसके बाद ब्रेकआउट किया एंड काफी अच्छी तेजी। यहाँ एक और आप यहाँ देखेंगे तो ये इसका रेसिस्टेंस था, उसको भी इसने आज के दिन ब्रेकआउट कर दिया। ये कंपनी का day time frame chart pattern है। आप यहाँ देखेंगे यहाँ आपको सेम वही एम पैटर्न देखने को मिल रहा है, यहाँ से ब्रेकआउट किया एंड इसके बाद ये देखिए यहाँ से ये मूव कैप्चर किया था। उसके बाद स्टॉक ने इस लेवल को रिटेस्ट किया ब्रेकआउट करने के लिए, पर ब्रेकआउट नहीं कर पाया। फिर उसके बाद यहाँ फाइनली इसने ब्रेकआउट दे दिया है। अब ब्रेकआउट के बाद आप यहाँ देखेंगे स्टॉक एक बार रिटेस्ट करेगा, रिटेस्ट करने के बाद एक काफ़ी अच्छा मूव आपको देखने को मिलेगा। इसके टारगेट की बात करें तो इसका आपका जो टारगेट रहना चाहिए वो 538 के करीब देखने को मिल रहा है, बट आप इसका थोड़ा सा 530 के करीब भी इसको लेके चल सकते हैं, ठीक है, 500 या 530 रुपए के करीब भी लेके चल सकते हैं। और सपोर्ट की बात करें तो आप इसका सपोर्ट तीन सौ चौवालीस रुपये का रख के चल सकते हैं Swing Trading के पॉइंट ऑफ व्यू से, ठीक है। काफी अच्छे रिटर्न देखने को मिल सकते हैं इस स्टॉक में। एंड उसके बाद आप यहाँ आरएसआई भी देखेंगे तो वो भी आपको अपसाइड मूवमेंट में देखने को मिल रहा है, ठीक है। ये आपको काफी अच्छे रिटर्न देगा। ये जो एक और चीज यहाँ आप थोड़ा सा ध्यान दीजिए, यहाँ आप देखेंगे तो ये देखिए ये आरएसआई आपको ऊपर जाता हुआ देखने को मिल रहा है, स्टॉक ऊपर है। फिर उसके बाद यहाँ पे आपको आरएसआई में और स्टॉक में दोनों में एक साथ गिरावट देखने को मिलेगी, वो इसका रिटेस्ट रिटेस्ट पॉइंट होता है, ठीक है। रिटेस्ट पॉइंट के बाद आपको ये जो टारगेट है ना इसके पाँच सौ अड़तीस वाले, ठीक है, पाँच सौ के ऊपर, ठीक है, वो आपका टारगेट रहेगा और वो आपको काफ़ी जल्दी आपको अचीव होता हुआ देखने को मिलेगा। आप यहाँ भी देखेंगे, ये यहाँ स्टॉक ने एक तेजी दिखाई थी, उसके बाद रिटेस्ट पॉइंट देख सकते हैं, इसके बाद आपको काफ़ी अच्छी तेजी देखने को मिली थी। यहाँ ब्रेकआउट के लिए काफ़ी मतलब उतावला हो रहा था स्टॉक पर, ब्रेकआउट नहीं कर पाया था। एंड उसके बाद यहाँ फाइनली ब्रेकआउट किया। ये जो आपको आर एस आई देखने को मिला नाइन्टी के करीब जाएगा यहाँ, फिर उसके बाद आपको एक रिटेस्ट पॉइंट एंड इसके बाद आपका टारगेट देखने को मिलेगा। सपोर्ट की बात करें तो इसका ट्वेंटी डे मूविंग एवरेज है साढ़े तीन सौ रुपये का, उसको भी आप रख सकते हो, ठीक है। आप चाहो तो इस लेवल को भी रख सकते हो, थ्री सिक्सटी वाले को, इस लेवल को, ठीक है। एंड चाहो तो आप यहाँ कहीं इसको भी आप जो इसका सपोर्ट है उसको भी मान के चल सकते हो तीन सौ चौबीस का। बट आपको ध्यान रखना होगा कि ये टारगेट थोड़े हो सकता है जल्दी भी अचीव हो जाए, हो सकता है आपको टेन वर्किंग डे भी लग जाए, ठीक है। ये वीकली पॉइंट ऑफ व्यू से है और ये स्टॉक आपको काफ़ी अच्छे रिटर्न बनाकर देगा। इस स्टॉक को अपने पोर्टफोलियो में ऐड कीजिए एंड इस पर स्टडी करिए एंड उसके बाद आप देख सकते हैं कि इसमें कैसा मूवमेंट देखने को मिलता है। तो आई होप ये वीडियो आपको समझ में आया होगा। अगर थोड़ा बहुत भी टेक्निकल समझ में आया है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, आज के लिए इतना ही, तब तक के लिए बाय एंड थैंक यू.